दोस्तों, आज का मेरा वीडियो है बिल्कुल हलवाई स्टाइल के समोसे। जो आप सामने समोसा देख रहे हैं, जो तला रहा है, वो मैं तल रही हूँ और ये मेरे घर के समोसे हैं। बिल्कुल आपको लग रहा है ना हलवाई जैसे समोसे जो मार्केट में गर्मा गर्म समोसे तलाते हैं वैसे। तो दोस्तों, मैं आज आपको ना बिल्कुल हलवाई जैसे समोसे बनाने की सारी सीक्रेट इसमें शेयर करने वाली हूँ। इसलिए वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ही देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। और जो आपके समोसे में बबल्स निकल जाते हैं और वो ठंडा हो जाने के बाद बिल्कुल लूज़ हो जाता है तो वो सब कुछ नहीं होगा। ये समोसा आप इस पर इस तरह से ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल मार्केट से आप जो ला के समोसे रखते हो बिल्कुल वैसे ही रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और चैनल पर पहली बार आए तो पहले चैनल को subcribe करके bellicon ज़रूर प्रेस कर दें। तो मैं यहाँ एक के जी मैदा का समोसा बना रही हूँ। तो ये खुला हुआ मैदा है, तो पहले हम इसे अच्छी तरह से चाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर से बता दूँ कि आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको सब बताऊँगी कैसे क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने चाल लिया और मैदा हमारा बिल्कुल फ्रेश है, कुछ भी नहीं निकला। तो अब मैं सारे मैदा को इसी प्रकार से डाल देती हूँ। तो यहाँ पे डेढ़ के जी हमारा मैदा था, बट मैंने यहाँ पे एक के जी मैदा का समोसा बनाया है। तो पहले आपको मैदा को चालने के बाद इस तरह से बीच में होल कर लेना है, जैसे हलवाई बनाते हैं सब कुछ मैं वैसे ही बता रही हूँ। तो आप एक एक स्टेप को फॉलो कीजिएगा। उसके बाद जो हमने होल किया था उसी के अंदर मैं सब कुछ डाल रही हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है, अजवाइन है और कलौंजी है, इसे हाथ पे क्रैश करके और डालेंगे हाफ टी स्पून। और यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर लिया है, बिल्कुल एक चुटकी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल एक चुटकी। यहाँ पे आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं बेकिंग पाउडर की जगह। तो यहाँ पे मैंने इस वाले कटोरी से, एक कटोरी से थोड़ा सा कम हमने यहाँ पे तेल लिया है, उसे भी हम बीच में डाल देंगे। और उसके बाद यहाँ पे हम बीच में ही गुनगुना पानी डालेंगे। मैंने एक ग्लास गुनगुना पानी इसमें डाल दिया है। तो आप और फिर इन सभी चीज़ को, तेल को पानी के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम आटा यहाँ पे गूंदना हमारा स्टार्ट हो गया है। तो आप और भी वीडियो, और सारे वीडियो में देखे होंगे कि पहले लोग तेल के साथ मैदे को अच्छी तरह से मिक्स करते हैं, पहले मैन लगाते हैं, जिसे मैन मैन लगाना भी कहा, कहा जाता है। तो वो यहाँ पे नहीं करना है आपको, तेल और पानी को एक साथ ही कर, मतलब कि एक साथ ही मिक्स करना है आटे में, जैसे मैंने अभी बताया। उसके बाद आप यहाँ पे गुनगुना पानी थोड़ा थोड़ा लेके आटे को गूंद लें। हमें यहाँ पे समोसा का आटा हमेशा सख्त होता है, आपको पता होना चाहिए। इतना हमारा सख्त होना चाहिए कि जब हम इसके रोटी बनाएं, जब इसे हम बेलें तो हमें ना सूखे आटे की ज़रूरत पड़े और ना ही तेल की। तो यहाँ पे मैं थोड़े थोड़े पानी लगा के पहले आटा को गूंद लेती हूँ। मैं लास्ट में बताऊंगी कि टोटली हमारा कितना पानी लगा है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए इस तरह से आपका आटा गुनाना चाहिए।
बिल्कुल आपको देखने से लग रहा होगा ये बिल्कुल हलवाई जैसा बन रहा है समोसा, इसलिए उसका जो कलर है, टेक्सचर है, इसी तरह से आना चाहिए जब आटा आप गून रहे हो तो। तो यहाँ देखिए हमारा फाइनली आटा गुना चुका है। आप एक ही बैग पानी कभी ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें। और अब अच्छी तरह से हमारा आटा लग चुका है। तो अब मैं दिखा देती हूँ कि हमारा पूरा पानी कितना लगा है। आपको इस तरह से करके देख लेना है एक बार। इस वाले गिलास से टोटली हमारा दो ग्लास पानी लगा हुआ है, थोड़ा सा बच गया एक चम्मच के करीब। उसके बाद हम इसके अब बड़े बड़े लोई काट लेते हैं, क्योंकि जब हम समोसा के लिए काटते हैं तो पहले हम एक रोटी बनाते हैं। तो पहले हम इसके लोई काट लेते हैं और लोई काटने के बाद हम इसे एक पन्नी में या आप गीले कपड़े से भी इसे ढक के रख सकते हो, बट मैं कहूँगी कि आप पन्नी में ही करें, अच्छा रहता है। आप इस तरह से कोई पन्नी ले लें और पन्नी में इन सभी आटा को रख के बहान के छोड़ दें। आपका पन्नी यहाँ पे कलरफुल नहीं होना चाहिए, अगर कलरफुल रहा तो फिर आपको आपके आटे में उसके कलर लग जाएंगे। तो यहाँ पे समोसा के लिए, आलू के लिए हमने जो मसाले लिए हैं, हमने एक चम्मच यहाँ पे सरसों लिया है, आधा चम्मच अजवाइन और कलौंजी है, आधा चम्मच जीरा है, एक दालचीनी का टुकड़ा है, एक बड़ी इलायची है और ये हमारा अमड़ा है, इसे हमने क्रश कर लिया है, दो तेज पत्ता लिया है और यहाँ पे एक इंच अदरक को हमने क्रश कर लिया है, तीन हमारा यहाँ पे हरा मिर्च है, इसे छोटे छोटे पीस में हमने काट लिया है, दो साबुत लाल मिर्च है और एक कटोरी यहाँ पे मूंगफली है। और यहाँ पे हमने आलू को बॉईल करके इसे छील के यहाँ पे इसे भी मैश कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पे हमारा कढ़ाई चढ़ा दिया हमने, यहाँ पे कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सरसों तेल डाल देंगे और पहले हम मूंगफली को यहाँ पे भूंज लेते हैं। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो पहले हम मूंगफली को भूंज लेते हैं। अब मूंगफली की जगह यहाँ पे हरे मटर भी डाल सकते हो, पर मूंगफली की बात ही अलग होती है, क्योंकि आप ज़्यादातर समोसे खाते होगे तो उसमें मूंगफली मतलब मिलता होगा और हमारे बिहार में तो हर समोसे में मूंगफली ज़रूर ही रहता है। तो यहाँ पे मैं मूंगफली ही डाल रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने मूंगफली को यहाँ पे भून लिया है। उसके बाद उसी कढ़ाई में हमने थोड़ा सा और तेल डाल के अब हम यहाँ पे इसके मसाले तैयार करेंगे। तो पहले हमने सरसों डाला, तेज़पत्ता डाला, उसके बाद साबुत लाल मिर्च डालें, फिर से हमने यहाँ पे दालचीनी डाला और फिर से बड़ी इलायची, अदरक, क्रश किया हुआ अदरक, और उसके बाद सारे मसाले को इसी प्रकार से हमें पहले डाल देना है। जीरा डाला, अजवाइन है और मंगरेल, काले वाले को मंगरेल कहते हैं, इसे कलौंजी भी कहते हैं। और फिर से हरा मिर्च, क्रश किया हुआ अमड़ा। आप अमड़ा की जगह आमचूर के पाउडर भी डाल सकते हैं, या फिर जो होता है ना आ, क्या कहते हैं उसे, खट्टे आम के जो खटाई मिलते हैं वो। उसके बाद वो हल्का भुंजा जाएगा, दो मिनट हमें भून लेना है। भूनने के बाद हम जो मैश किया हुआ, बॉयल किया हुआ आलू रहेगा उसे डाल के अच्छी तरह से हम आ, सारे मसालों की तरह मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। उसके बाद ऊपर से हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे कि इस टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक हो गया, थोड़ा सा यहाँ पे हम लाल मिर्च डाल रहे हैं क्योंकि हमने लाल पहले ही मिर्च का ज़्यादा उपयोग किया है।
और हल्दी पाउडर, बस और कुछ भी नहीं आपको यहाँ पर डालना है क्योंकि हमने गरम मसाला वगैरह फ़ौरन में डाला था। और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके हमें इसे पाँच मिनट तक भून लेना है। उसके बाद जब ये भुंजा जाएगा तो हम मूंगफली डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों पता है जब ये मैं भून रही थी ना सारे मसाले तो एकदम मतलब अच्छा सा स्मेल आ रहा था, जैसे लग रहा है कि सच में हलवाई के घर में समोसा बन रहा है। मैं सच बोल रही हूँ। तो यहाँ देखिए हमारा अच्छी तरह से यहाँ पे भुंजा चुका है आलू और हम इसे निकाल लिए ठंडा करने के लिए छोड़ दिए हैं। तो देखिए अब उसके बाद हमने एक मैदा आटा का लोई लिया है, उसे हमने कुकिंग स्लेब पर अच्छी तरह से एक बार गून लेना है और इसका एक अच्छी तरह से गोल लोई बना के इसे एक बड़ी सी रोटी तैयार कर लेनी है। और ध्यान रहे आपका वो जो बबल्स निकल जाते हैं समोसा में, इसी कारण निकलते हैं कि बहुत लोग के जो आटे होते हैं थोड़ा गीले लग जाते हैं तो वो मैदा या तेल लगा के उसे बेलते हैं। तो आपको वो चीज़ यहाँ पे बिल्कुल नहीं करना, अगर आप ऐसे करोगे तो निकलेगा ही निकलेगा। इसलिए आटा गूंदने पे हमें ज़्यादा ध्यान देना होता है समोसा के लिए। आपको यहाँ पे बिल्कुल बिना कुछ लगाए ही समोसा का तैयार करना है, आट मतलब कि बेलना है। तो यहाँ पे मैंने आपको थिकनेस दिखा दिया कितना होना चाहिए। आपको बता दूँ कि बहुत पतला नहीं होता है समोसा का, जो बहुत लोग बेल देते हैं बहुत पतला नहीं होता है, बिल्कुल मीडियम होता है, बहुत पतला बहुत मोटा भी नहीं होता। अगर बहुत पतला रहेगा ना तो वो बबल्स निकलेंगे और फिर वो ठंडा होने के बाद वो बिल्कुल ढीला पड़ जाता है, तो वो चीज़ हो जाता है, इसलिए आपको बहुत पतला नहीं रखना है। तो फिर जो हमने काटा, काटने के बाद फिर उसे हल्का बेल लेना है और मैं आपको फाइनली थिकनेस इसका दिखा दी कि कैसा है। अब हम समोसा को फिल करते हैं। तो देखिए हाँ, हमने साइड कॉर्नर पे पानी लगा देना है, पानी है सिंपल पानी, और उसके बाद इसे अच्छी तरह से इसके साइड से इसे बंद कर देना है। बिल्कुल अच्छी तरह से प्रेस करके बंद करें, नहीं तो जब आप इसे तलोगे ना तो ये खुल जाएंगे, इसलिए इसे अच्छी तरह से हमें प्रेस करके साट देना है। उसके बाद इसके बीच में देखिए जो आपको दिख रहे हैं उसमें हम आलू भरेंगे। आलू की जो स्टफिंग बना के हमने रखी है वो डालेंगे और बहुत ज़्यादा ऊपर तक ना डालें और बहुत कम भी नहीं डालें, मीडियम डालना है। ऊपर से थोड़ा सा खाली रहना चाहिए ताकि जब हम इसे इसके मुंह को बंद करें तो जगह होना चाहिए। उसके बाद फिर ऊपर से हमें इस तरह से पानी लगा के और पीछे से देखिए ऐसे चुनट देना है। मैं आपको एकदम दिखाई हूँ, ध्यान से आप देखिएगा समझ जाइएगा। और ऊपर से सारे मुँह को अच्छी तरह से बंद कर लेना है एकदम। यहाँ पर आपको अच्छी तरह से जाँचना है, नहीं तो आप जब तेल में डालोगे ना तो ये खुल जाते हैं, तो इसे अच्छी तरह से जाँच लें। और ये देखिए दोस्तों बिल्कुल आपको लग रहा है ना समोसा एकदम हलवाई जैसा गढ़ा हुआ, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। इसी तरह से हम दूसरे वाले को भी बेल लेते हैं पहले हल्का। इसे हल्का इसलिए यहाँ पे बेल लिया जाता है क्योंकि थोड़ा मोटा है होता है जब हम काटते हैं तब। तो उसके बाद हमने फिर साइड से पानी लगा लिया है और पानी लगाने के बाद इसके मुंह को बंद कर देंगे, मतलब साइड साइड से साट लेंगे इसे।
उसके बाद बीच में हम आलू को भरेंगे। दोस्तों, मैं फिर से बोल देती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को subcribe ज़रूर कर दीजिएगा और bellicon ज़रूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर उसके बाद फिर से पानी लगा के उसके ऊपर से मुंह को बंद कर देना है। उसके बाद इसी तरह हम सारे समोसे को पहले गढ़ लेते हैं। उसके बाद इस तरह से आपको न्यूज़पेपर ले लेना है और उस पर समोसे को खड़ा कर करके रख देना है। और यहाँ पे मैंने फिर कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे, जिस पे हमने आलू भूंजा था वही कढ़ाई है। उसके बाद यहाँ पे हमने तेल को डाल दिया है गर्म होने के लिए। और तेल थोड़ा अच्छा खासा डालें, मतलब कि इसमें समोसे डालें तो पूरा अच्छी तरह से डूब सके। तो यहाँ पे मैंने पाँच से छः समोसे ले लिए हैं गढ़े हुए। और तेल जब अब हमारा गर्म हो जाएगा उसके बाद समोसे को डालेंगे। तो यहाँ पे हम चेक कर रही थी कि हो गया है कि नहीं। बिना तेल गर्म हुए आपको समोसा नहीं डालना है। और दूसरी बात, तेल हमारा बहुत गर्म नहीं होना चाहिए। अगर बहुत गर्म हो डालोगे तो फिर उस टाइम भी आपके बबल्स आ जाएंगे। तो तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं। तो इसमें जितने समोसे एडजस्ट हो पाएंगे हमने डाल देंगे, हमें डाल देना है। तो इसमें छः समोसे अट गए हैं तो मैंने डाल दिया है। और यहाँ पे जब आप समोसे डाल रहे हो ना तो उस टाइम आपकी गैस का फ्लेम मीडियम होना चाहिए, मीडियम नहीं लो होना चाहिए, ठीक है। और जब थोड़ा सा ये समोसा पक जाता है तो उस टाइम हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी जो अभी आपको दिख रहा है ना, इस टाइम आपको गैस का फ्लेम को मीडियम कर देना है। और मीडियम करने के बाद जब थोड़ा सा और पक जाए, यहाँ पे देखिए जैसे अभी हो गया ना, तो आपको यहाँ पे फिर से लो कर देना है और लो फ्लेम पे ही इसे बिल्कुल गोल्डन होने देना है। तो देखिए यहाँ पे मेरा समोसा कितना आपको देखने में लग रहा होगा ना कि बिल्कुल मार्केट जैसा है। तो सच में हुआ था, मैं सच में हुआ है, मैं इसलिए मैं आपको इतना डिटेल्स में बता रही हूँ। तो आप ट्राई कीजिएगा, अगर नहीं आपका बनता है तो आके फिर से आप मेरे चैनल को डिसलाइक मार सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए गर्मा गर्म हमारे समोसे तला चुके हैं और बिल्कुल हलवाई जैसे मार्केट जैसे समोसे। आप इसको एंजॉय कीजिए चटनी के साथ या फिर चाय के साथ, मज़ा आ जाएगा। इसी तरह हम सारे समोसे को तल लेते हैं फटाफट से। तो लीजिए भाई, हमारे यहाँ पे सारे समोसे तला चुके हैं। और पहले मैं आपको ये दिखा देती हूँ समोसे के अंदर के स्टफिंग। और ये देखिए, और इसे रखने मतलब कि इसे मैंने आप मैंने इसको देखा था, इसे मैंने छः सात घंटे रखने के बाद भी, मतलब छः पाँच से छः घंटे रखने के बावजूद भी बिल्कुल ये ढीली नहीं पड़ी थी, बिल्कुल जैसी है वैसी ही थी। तो आप इस तरह से एक बार समोसा ट्राई कीजिएगा। तो हमारे यहाँ सारे समोसे तला चुके हैं और आप भी आ जाइए और खाइए और आप बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कैसा बना। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आया तो subcribe कर दीजिएगा। अगर आप मुझसे कुछ बातें करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और नेक्स्ट वीडियो मेरा बिहारी समोसा चाट आ रहा है तो ज़रूर ही देखिएगा, इसलिए bellicon ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। Thank you for watching.